कंपोस्ट निर्माण इकाई हमारी लगभग तैयार है। अब एक प्रोसेस जो हम लोगों को विशेष ध्यान रखना है, जो वर्मीवाश का आउटलेट है, मल्टी फिल्टर वर्मीवाश आउटलेट, उसके नीचे हम लोगों को एक गड्ढा बनाना है ताकि उसके नीचे कोई भी मिट्टी का पात्र रख सके। विशेष ध्यान देने योग्य बात यही है कि हम लोग इसके नीचे जो गड्ढा तैयार कर रहे हैं उसमें कोई भी मिट्टी का पात्र ही रखें। जिस एक यदि कहा जाए तो हम लोग इसके नीचे घड़ा रख सकते हैं और घड़े के ऊपर एक चलनी लगा दें, प्लास्टिक की जो चलनी चाय छलनी आती है उसको हम लोग रख दें ताकि आसानी से वर्मीवाश कलेक्शन हो सके और उस वर्मीवाश के अंदर किसी भी तरह की मिट्टी या और अन्य अवशेष नहीं हो। ये विधि जो आप देख पा रहे हैं खड्डा बनाने की, ये इस तरीके से हम लोगों को खड्डे का निर्माण करना है। दूसरी एक विशेष बात ये है कि बेड को अधिक समय तक चलायमान रखने के लिए हम लोगों को बेड के चारों तरफ हम लोगों को मिट्टी लगा देनी चाहिए, मिट्टी की एक लेयर बना देनी चाहिए ताकि कम से कम दबाव बाहरी किनारे पे पड़े और बेड फैलने का डर नहीं रहे। जिस तरीके से आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इस तरीके से हम लोगों को चारों तरफ बेड के चारों तरफ हम लोगों को मिट्टी की एक लेयर बना देनी चाहिए ताकि कम से कम हम लोगों को तकलीफ़ हो। इसमें हमारे कोई भी किसान भाई इस बेड के अंदर, महिला किसान भाई या आ, किसान भाई इसके अंदर आसानी से जा सकते हैं और जाकर आसानी से इसमें खाद से संबंधित जो हम लोगों को एक्टिविटी करनी रहती है, जैसे खाद निकालने का है, पानी देने का है, गोबर डालने का है या फिर टाट की बोरी लगाने का है, जो भी इसमें प्रोसेस के अंदर एक्टिविटीज़ होती हैं उनको आसानी से बीच के अंदर बैठकर आराम से इस काम को कर सकते हैं। ये विधि बहुत ही सुगम है, बहुत ही आसान है और इस विधि के माध्यम से किसान बहुत आसानी से VERMICOMPOST खाद का निर्माण कर सकता है। यदि कुल मिला के यदि आप वर्ष भर में बात करें, इस निर्माण इकाई से वर्ष भर के अंदर यदि VERMICOMPOST खाद की बात करें तो कुल मिलाकर आप इसे तीन हज़ार किलो VERMICOMPOST का निर्माण कर सकते हैं पूरे वर्ष भर में। और यदि कुल वर्ष में निकालने वाली संख्या VERMICOMPOST की बात करें तो छः बार खाद का निर्माण कर सकते हैं।